Hello friend, welcome to Safwan classes. आज की इस वीडियो लेक्चर में हम bit wise right shift operator को डिस्कस करेंगे। अगर आपने इससे पहले हमारा video lecture bit wise left shift operator नहीं देखा तो उसे ज़रूर देख लें। अगर आप वो वीडियो लेक्चर देख लेंगे तो आपको ये ज़्यादा समझ में आएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ पे क्लिक करके प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। So let's start. The bitwise right shift operator is used to shift the bits of an integer towards right by the given number of position. The vacant position on the left of the integer would be filled with zero. तो जो bit wise right shift operator में होती है वो शिफ्ट करते हैं हम बिट्स को राइट की तरफ, ठीक है। हमने लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर में आपको बताया था कि हम किधर लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होते हैं और इसमें हम कहाँ शिफ्ट होंगे, राइट की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक सिंपल सा वेरिएबल लिया हुआ है, int a equal three. Three की बाइनरी वैल्यू क्या होगी, वन वन। आपको बाइनरी वैल्यू निकालना आता ही होगा, तो थ्री की बाइनरी वैल्यू होगी वन वन और इसमें हम वैल्यू को कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं, राइट। ये जो सिंबल लग बना हुआ है किसका है, right shift operator का है। पिछले वीडियो लेक्चर में हम लेफ्ट शिफ्ट कर रहे थे, इसमें हम कहाँ कर रहे हैं, राइट शिफ्ट कर रहे हैं। तो वन वन एक्चुअली में स्टोर कैसे होगी, हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि हम 16 बिट कंपाइलर को अज्यूम करके आपको समझा रहे हैं। जो भी वैल्यू वन वन स्टोर होगी वो वन वन ना स्टोर होके कैसे स्टोर होगी, 16 बिट में स्टोर होगी। तो वन वन को जब हम स्टोर करेंगे तो 16 बिट में ऐसे स्टोर करेंगे। अब इसमें फ्रेंड देखिए क्या हो रहा है, इसमें राइट शिफ्ट हो रहा है, यानी वैल्यू राइट की तरफ शिफ्ट होगी। पिछली बार क्या हुई थी, लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हुई थी, यानी पीछे से वैल्यू खिसक के आई थी यहाँ, लेकिन इस बार वैल्यू राइट की तरफ शिफ्ट होगी, यानी दाएँ ऐसे ऐसे शिफ्ट होगी, इस तरफ इस तरफ शिफ्ट होगी। यानी समझ लो वैल्यू एक लाइन है, यहाँ पे सब लोग खड़े हुए हैं, ठीक, ये पहली पोजीशन पे कोई बंदा खड़ा हुआ है, तो पीछे से तीन लोग क्या कर रहे हैं, धक्का दे रहे हैं। पीछे से तीन लोग क्या कर रहे हैं, धक्का दे रहे हैं। तो जब पीछे से तीन लोग धक्का देंगे तो यहाँ बेचारे आगे के तीन लोग क्या होंगे, गिर जाएंगे, लाइन में से बाहर हो जाएंगे। तो बस यही काम हो रहा है। पीछे से क्या कर रहे हैं, तीन लोग बहुत शरारती हैं, क्या कर रहे हैं, धक्का दे दिए और तीन लोग आगे लाइन में से खाली हो गए। यहाँ से, यहाँ से तीन लोग आगे लाइन से खाली हो गए। बट एक्चुअल में जो तीन लोग खाली हुए हैं वही क्या थे, वही मेन वैल्यू थी। हमारी मेन वैल्यू क्या थी, ज़ीरो वन वन। जब थ्री को हम सिक्सटीन बिट में स्टोर करेंगे तो कैसे स्टोर होगा, ज़ीरो वन वन यहाँ स्टोर होगा, बाकी सारी पीछे की वैल्यू किससे भरी जाती है, जीरो से भरी जाती है। तो जब 16 बिट में हम स्टोर करेंगे वैल्यू को तो जीरो वन वन और पीछे से जब तीन लोगों ने क्या कर दिया, धक्का दिया, तो यही तीन वैल्यू राइट की तरफ जब शिफ्ट होगी तो क्या हो जा रही है, राइट की तरफ जब वैल्यू शिफ्ट हो जा रही है तो यही तीन वैल्यू बाहर आ गई, पीछे से सारी वैल्यू शिफ्ट हो गई। यही तीन वैल्यू, यही तीन वैल्यू को ये लोग क्या करेंगे, धक्का दे के बाहर करेंगे। जब धक्का दे के बाहर करेंगे तो इसके पीछे के तीन जीरो जो थे वो क्या होंगे, आगे की तरफ शिफ्ट होंगे। ये पी तीन जीरो आगे की तरफ शिफ्ट होंगे और हमारी जो जीरो वन वन वैल्यू थी ये कहाँ आ गई बेचारी, ये बाहर चली गई, ये हमारे 16 बिट से ही बाहर चली गई। और पीछे का जो वैकेंट पोजीशन था वो क्या हो गया, खाली हो जाएगा। जब पीछे से तीन शरारती लोग धक्का दिए तो वो तीनों कहाँ जाएंगे, आगे आ जाएंगे यहाँ।
ठीक, और पीछे से पोजीशन क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी, क्योंकि आगे के जो तीन लोग खड़े थे वो लाइन से बाहर जा चुके हैं। जो बेचारे आगे टिकट लेने के लिए खड़े थे वो तीनों लाइन से बाहर जा चुके हैं, ऐसे समझिए आप। तो यहाँ पर जो वैल्यू फील्ड हुई थी, जो मेन वैल्यू थी हमारी जीरो वन वन, इसी तीन बिट को शिफ्ट कर रहे हैं। क्यों शिफ्ट कर रहे हैं तीन? क्योंकि हमने एग्जाम्पल में यहाँ लिखा हुआ है थ्री, एग्जाम्पल में हमने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है थ्री, एक्स की वैल्यू थ्री है इसलिए हमने थ्री को बाइनरी में कन्वर्ट किया, इस तरह स्टोर किया, और थ्री को थ्री बिट ही हम शिफ्ट कर रहे हैं इस तरीके से, इसलिए हमने तीन बिट को जब राइट शिफ्ट करेंगे आगे की तरफ तो यहाँ से लाइन से बाहर हो जाएगी और पीछे की वैकेंट पोजीशन क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी, और वैकेंट पोजीशन को फिर भरा जाएगा जीरो से, ठीक है, जीरो से। वैकेंट पोजीशन किससे भरी जाएगी, जीरो से भरी जाएगी। तो अब देखिए यहाँ पर आप, अब इस आपसे कोई पूछे इसका आउटपुट क्या आएगा, तो इसका आउटपुट सिंपल जीरो आएगा। आप देख ही रहे हैं इसमें कोई वैल्यू ही नहीं बची, सारी वैल्यू क्या है, जीरो है, सारी वैल्यू जीरो है। अब यहाँ पर हम नंबर चेंज करके देखते हैं, आपको समझाते हैं। यहाँ पर हम क्या कर दे रहे हैं, x की वैल्यू हम कर दे रहे हैं ट्वेल्व, ठीक, और यहाँ पर शिफ्ट कितने बिट कर रहे हैं, तीन बिट। तो जब हम x की वैल्यू ट्वेल्व करेंगे तो फ्रेंड बताइए ट्वेल्व की बाइनरी वैल्यू क्या होती है। ट्वेल्व की बाइनरी वैल्यू होती है one one zero zero, one one zero zero. आपको बाइनरी वैल्यू I hope निकालने आता होगा। तो वन वन जीरो जीरो, ठीक, क्या होती है वन वन जीरो जीरो। तो वन यहाँ आ जाएगा, वन यहाँ आ जाएगा, जीरो जीरो यहाँ आ जाएगा, बाकी सारी वैल्यू किससे फिल होगी, जीरो से। क्यों फिल होगी, क्योंकि ये चार बिट में है और हमें वैल्यू कितने बिट में स्टोर करना है, सिक्सटीन बिट में। तो वन वन जीरो को हम कितने बिट शिफ्ट कर रहे हैं, तीन बिट। अब देखिए जब हम तीन बिट शिफ्ट कर रहे हैं राइट की तरफ, तो यहाँ से एक दो तीन, ये तीनों खिसक के बाहर आ जाएंगे। जब यहाँ से वैल्यू ऐसे राइट की तरफ शिफ्ट होगी इधर, तो ये तीनों खिसक के बाहर आ जाएंगे और ये वाला वन कहाँ आ जाएगा, इस वाले पोजीशन पे आ जाएगा। ये वाला वन कहाँ आ जाएगा, ये समझिए फिर से, तीन बिट जब राइट शिफ्ट कर रहे हैं तो ये वैल्यू शिफ्ट हो जाएगी, ये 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 तीनों शिफ्ट हो जाएगी आगे की तरफ, आगे की तरफ लाइन खत्म है बाहर, और ये वैल्यू हमारी कहाँ जाएगी, ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर, ये जीरो आ जाएगा यहाँ पर, और ये जीरो आ जाएगा यहाँ पर। ऐसे ऐसे जब सब पूरा खिसकेंगे तो यहाँ तीन पोजीशन खाली हो जाएगी जो जीरो से फिर फिल की जाएगी, ठीक है, जीरो से तीन पोजीशन फिल की जाएगी और तीन शिफ्ट होने के बाद क्या बचा, वन, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी अब, वन। तो आपको इसमें ट्रिक क्या मिलेगी, इस प्रोग्राम में ट्रिक मिलेगी आपको। हम इस प्रोग्राम को यहाँ रन करा के दिखा देते हैं। हमने क्या लिया, क्या लिया है यहाँ पर हमने ट्वेल्व और एक्स की वैल्यू थ्री, एक्स की वैल्यू थ्री, ठीक।
अरे ये शिफ्ट ऑपरेटर नहीं बदले हम, ठीक, वन, देखिए आउटपुट क्या आया, वन। तो इसमें ट्रिक क्या है, जो भी यहाँ शिफ्ट के बाद वैल्यू लिखी रहेगी उसे हम टू का पावर करेंगे। क्या वैल्यू लिखी हुई है, थ्री, तो इसमें भी टू के पावर ही करेंगे, टू के पावर थ्री, ठीक है। टू के पावर थ्री का मतलब two into two into two, दो दूना चार दूना आठ, ठीक, आठ, क्या आ जाएगी वैल्यू, आठ। और ये जो आठ आया है उससे किसमें भाग देंगे, बारह में। आठ से किससे हम भाग देंगे, आठ से हम भाग देंगे किसमें, बारह में। ये जो ट्वेल्व है, हम लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर में क्या कर रहे थे, टू का पावर इसमें कर रहे थे, फिर इस वैल्यू को इससे गुणा कर रहे थे, लेकिन इसमें गुणा नहीं करना है हमें, जो भी वैल्यू वहां पर लिखी हो तो टू के पावर थ्री करेंगे, हमेशा टू के पावर ही करेंगे। क्या वैल्यू लिखी है, थ्री, तो टू के पावर हम करेंगे थ्री, कितना आ जाएगा, एट, एट, कितना आ जाएगा, एट। नया हम ले लेते हैं। जब हम टू के पावर थ्री करेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी एट, एट। और इसी एट से हमें भाग देना किसमें, इस x की वैल्यू में। x की वैल्यू क्या दी हुई है, ट्वेल्व, x की वैल्यू दी हुई है ट्वेल्व। अब फ्रेंड्स जब आप आठ से बारह में भाग देंगे तो कितनी टाइम जाएगी, एक ही टाइम तो जाएगा, आठ ही कम आठ, और बारह में से जब आठ जाएगा तो कितना बचेगा, चार, कितना बचेगा, चार। अब आठ से चार में भाग जाएगी नहीं, और यह ये क्या रिटर्न करता है, भागफल, कोशेंट रिटर्न करता है। तो कोशेंट क्या आया है, वन, तो यही वन हमारा क्या हो जाएगा, आउटपुट। फिर से हम एक एग्जाम्पल लेके समझा दे रहे हैं आपको। मान लीजिए यहाँ पर वैल्यू हम सोलह कर दिए और यहाँ पर एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या है, थ्री ही है, तो फिर वही टू के पावर थ्री, टू के पावर क्या हो जाएगा, थ्री का मतलब आठ, और यहाँ पर क्या है, सोलह, तो आठ से अब हम किस में भाग देंगे, सोलह में। आठ से हम किस में भाग देंगे, सोलह में। आठ दूना कितना होता है, सोलह, सोलह में से जब सोलह जाएगा तो रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो। और कितनी बार भाग गई है, दो। सोलह में से सोलह जाएगा रिमाइंडर बचेगा जीरो, आठ दूना सोलह, दो बार भाग गई है, तो आंसर हमारा क्या आएगा, दो। इसका आउटपुट क्या आएगा तो फ्रेंड्स, टू आएगा। देखिए आपको ये सब पैटर्न वैटर्न बनाने की एग्जाम में ज़रूरत ही नहीं, एग्जाम में आपसे आउटपुट पूछता है तो हम आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। आपसे डायरेक्ट आउटपुट पूछेगा, आप डायरेक्ट इस तरीके से आउटपुट निकाल सकते हैं। फिर मान लीजिए यहाँ पर हम कर दें दो, यहाँ पर हम दो ना एक ही करें, ठीक, एक कर दें और यहाँ पर सोलह हो, तब क्या करेंगे आप, तब क्या करेंगे? अब एक लिखा है तो टू के पावर एक, टू के पावर एक का मतलब दो ही हुआ, ठीक, टू का पावर एक का मतलब दो ही हुआ। अब दो से हमें किसमें भाग देना, जो यहाँ पे वैल्यू लिखी हो, यहाँ पर कौन सी वैल्यू लिखी है, सिक्सटीन। तो दो से बाबू जब आप सिक्सटीन में भाग देंगे तो दो अठे सोलह, आपको इतना तो पता ही है, दो अठे सोलह, आठ बार भाग जाएगी, आठ हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए आठ को कुछ भी ले सकते हैं आप, यहाँ पर हम चार ले लेते हैं। अब टू का पावर चार, टू का पावर चार क्या होगा, दो दूना चार दूना आठ, आठ होगा, आठ से सोलह में भाग देंगे, आठ दूना सोलह, दो आएगा आंसर। अरे सॉरी, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सॉरी हमने मल्टीप्लाई गलत कर दिया। तो दो से जब टू का पावर चार करेंगे तो कितना होगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह होगा। और सोलह से जब आप सोलह में भाग देंगे तो आंसर हमारा क्या आएगा, वन आएगा। सोलह का नम सोलह, ठीक है, सोलह का नम सोलह। मान लो आप पाँच कर दें तब टू का पावर पाँच कितना होगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, टू का पावर पाँच कितना होगा, बत्तीस होगा, बत्तीस। और बत्तीस से जब आप सोलह में भाग देंगे बाबू तो जीरो टाइम जाएगी, ठीक है, क्योंकि बत्तीस बड़ा है सोलह छोटा है, जीरो टाइम भाग जाएगी तो इसका आंसर आएगा जीरो। देखिए इसका आंसर क्या आ रहा है, जीरो। मान लो यहाँ पर हम बीस लिख दिए, ठीक, और यहाँ पर हमने टू लिख दिया तो थ्री लिख दिया, थ्री लिख दिया, तो टू का पावर थ्री, टू का पावर थ्री का मतलब एट, एट से बीस में भाग देंगे कितनी बार जाएगी, दो बार जाएगी सिर्फ, तो आंसर हमारा कितना आएगा, दो। देखिए I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक। और अगर आपको पसंद आए वीडियो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.